भारत माता की जै भावानी जै भावानी कर्वीर निवासिनी आई महालख्ष्वीच्या आई अम्बावाईच्या चरणी त्रिवार वंधन करतो तमाम कोलापूर कराना माजा नवश्कार ये धरती चत्रपती सिवाजी महराज भर्मबीर संभाजी महराज और चत्रपती सहुजु महराज के आदर्शों की धरती है मैं इन सभी महापुरुशों के चरणों में प्रणाम करता हूं साथियों आप सब जानते हैं मैं काशी का सामसद हूं और आज करवीर काशी आया हूं ये मेरा सवभाग्य है साथियों हमारे कोलापुर महरास्त का फुटबॉल हब कहा जाता है फुटबॉल यहां के युवाओं में बहुत पॉपलर है और आपको अगर फुटबॉल की भाशा में मैं बताऊं तो कल दूसरे चरण का मद्दान पुरा होने के बाद बीजेपी और एंडिये दो जिरो से आगे चल रहे है कॉंग्रेस और इंडिये एलाइस ने देश विरोधी अच्छा जरा एक और नारा बुलवाना चाहता हूँ आज कोलाफूर के धरती पर आप बोलेंगे अभी मैं बोल रहा था फिर एक बार अब मैं नहीं बोलूँगा आप बोलेंगे फिर एक बार ठीक है गरीबों की सरकार गरीबों की सरकार H.C.S.T.O.B.C. की सरकार विकास को समर्पित सरकार युवा को अफसर देने वाली सरकार महिलाओं को सुविदा देने वाली सरकार शाबाश भाई और बहनो अब तीसरे चरण में बॉल केरियर की जिम्मेदारी कोलापुर वासियों के पास आने वाली है मुझे विश्वास है आप ऐसा गोल दागेंगे ऐसा गोल दागेंगे कि आगे के स्यारे राउंड भी इंडिये अलाइस वाले चारो खाने चीत रहेंगे क्योंकि ये पूरा देश जानता है जगत भारी कोलापुरी जगत भारी साथियों चुनाव के पहले ही मैंने कहा था ये चुनाव विक्सीद भारत के संकल्प का चुनाव है लेकिन जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी और उसके दोस्तों को ये एहसास हुआ कि वो विकास के ट्रेक रेकोर्ड में एंडिये की बराबरी नहीं कर सकते उन्होंने अपनी राणदिती बदल लिए इसलिए इंडिया लाइस वालोंने खुलकर देश विरोधी एजंडा और तुस्ती करण के हतकंडों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है अब कॉंग्रेस का एजंडा है कि वो सरकार में आने के बाद कश्मीर में आर्टिकल 370 वापिस ले आएंगे क्या आप ऐसा करने देंगे अब किसी में हिम्मत है कि मोदी के इस कदम को पीछे हटा सके ये लोग कह रहे हैं कि इनकी सरकार बनी तो ये लोग से एक कानून रत कर देंगे क्या ये देश उनको करने देगा और अगर करने जाएंगे तो उनके हालत क्या होगी उनको पता है क्या अब आप मुझे बताईए जिन लोगों के तीन अंकों में लोग सभा सीट जितने के लाले पड़े हो क्या ये इंडिय एलाएंस वाले सरकार के दरवाजे तक भी पहुंच सकते हैं क्या और उनका तो हाल ये है जी वो ऐसी फर्मुला बना रहे एक साल एक पीम ये फर्मुला निकालने में लगे है अगर पांच साल मोका मिले तो पांच प्रदान मंत्री अब इनको इसके आदद हो गई करणा टका में भी अभी सरकार बनी उनकी पार्टी उनका विजय फर्मुला क्या डाई साल एक मुख्य मंत्री डाई साल के बाद जो डेपीटी सी एम है वो मुख्य मंत्री है खेल खेल रहे इन्होंने चत्तिस ग्रटी में फर्मुला बनाई थी डाई साल एक मुख्य मंत्री दूसरे डाई साल दूसरा मुख्य मंत्री उन्होंने राजस्तान में फर्मुला बनाई थी एक डाई साल एक मुख्य मंत्री और हुआ क्या यह फॉर्मुला निकालने वाले लोग पाँच साल में पाँच प्रधानमंत्री देश पर ठोपने के सपने देखने वालों को यह देश कभी भी सहन करने वाला नहीं है और इसलिए यह लोग देश पर गुसा उतार रहे हैं करना ट्रकाव और तमिल नाड़ में कॉंग्रेस और इंडी अलाइज के लोग क्या बाशन कर रहे हैं दक्षीन भारत को तोड़ कर अलग देश बनाने की मांग कर रहे हैं आप मुझे बताईए अहद पेशावर अहद पेशावर तहत तंजावर हिंद भी स्वराज यह गोसरा जिस धर्ति पर हुई छत्रपति सिवाजी बारात की धर्ति क्या कभी भी कॉंग्रेस के ऐसे एजन्डे को स्विकार करेगी क्या इन्हें जवाब मिलना चाहिए मिलेगा की नहीं मिलेगा तगड़ा जवाब मिलेगा शाथियों आयोध्या में राम मंदिर का पांसो साल पुराना सपना पुरा हुआ दसकों तक राम मंदिर को बनने से रोकने वाली कॉंग्रेस ने उसका भी बहिशकार किया और ये कॉंग्रेस कितनी अध़पतन में गई है ये राम मंदिर की जो ट्रस्टी है न ये अच्छे लोग है तो कॉंग्रेस के सारे पाप माप कर दिये और गर जाकर की निमंतरन दिये अगने वे चलो जो हो गया हो गया आओ उन्होंने उस निमंतरन को ठुकरा दिया क्या कोई कभी प्रभुराम के दरबार में जाने का निमंतरन ठुकरा सकता है क्या ऐसे लोगों पर भरोसा कर सकते हैं क्या अरे कॉंग्रेस वाले जरा आइने में चहरा देखो वो आयोध्या के अंसारी आयोध्या का वो अंसारी परिवार जो जिन्दगी भर राम मंदिर के विरुद्ध अला अदालत में केस लड़ता रहा उसके पिता जी भी लड़ते रहे वो भी गुजर गए वो भी लड़ता रहा लेकिन जब नायाले ने कहा कि पर ये राम मंदिर है तो वो अंसारी खोद प्रभु राम के प्राण पतिष्ठा के कारकम में आकर के वहां मौजूद रहे जिन्दगी पर लड़ाई लड़े लेकिन फिर राम के शरण आये और ये राम का निमन्तर ठुकरा दिया जो राम को ठुकराएगा उसको आप क्या करोगे है आप क्या करोगे है आप क्या करोगे है जो डिम के पार्टी वो उनकी खासम-खास वो कह रही है सनातन को गालिया देने पर अब उतारू है कहती है ये सनातन तो डेंगू है मेलेरिया है और जो लोग सनातन के विनास की बात करते हैं उन्हें इंडिय गाडी के लोग महराष्ट्र बुला कर उनका संबान करते हैं ये द्रश्च देख करके मुझे तो सोचता हूँ बारा साथ के पर कितनी बीती होगी बारा साथ ठाकरे के मन पर कितनी चोट पहुची होगी ऐसे लोग है ये इतना ही नहीं इंडिय अगाडी वोटमेंग की राजनीती में इतना गीर गया है कि सिवाजी महराची धर्पी पर ये आवरंग जेब को मानने वालों से जाकर के मिल गए है नकली सिवसे ना इन सब एजन्डों में इन लोगों के साथ कंदे से कंधा मिला कर चल रही है आज बारा साथ ठाकरे होते तो इनकी ये हरकते बहुत दूखी करती है और आज भी उनकी आत्मा जहां भी होगी सबसे ज़्यादा दुखी उनके इन कारणामों से होती होगी है साथियों तुष्टी करण और वोट बेंक की राजनित्य करने वालों की नजर अब लोगों की कमाई और दलित पिशणों के आरक्षन पर पहुँच गई है कॉंग्रेस के शहजादे उन्होंने गोशना की है कि वो आपकी संपत्ति की महिलाओं के गहने और सोने चांदी की जाज करवाएंगे आपकी कमाई को कॉंग्रेस उन लोगों में बाटेगी जिनका ये देश पर पहला हक है सा बताते हैं तुष्टी करण के लिए कॉंग्रेस किसी भी हद तक गिर सकती है साथियों कॉंग्रेस ने एक और ऐसी गोशना की है जो महराशन के हरमाद मतदाता को जानना जरूरी है कॉंग्रेस ने अलान किया है कि आप जीवन भर जो कमाएंगे अपनों बच्चों के लिए जो कुछ भी जोड़ते रहेंगे वो पूरा का पूरा आपके संतानों को नहीं मिलेगा आज आपके बाद गाड़ी है तो आप अपने बेटे को दे सकते हैं कर हैं दे सकते हैं खेत हैं दे सकते हैं यह कॉंग्रेस के सहाजादे फर्मूला लाए हैं आपके न रहने के बाद आपकी पैत्रुक कमाई में से आदा हिस्सा कॉंग्रेस इन हैरियेटन टैक्ष लगा कर बसूल करना चाहती है क्या आप अपनी महनत करके जो कमाई की है पाई पाई बचाई है बच्चों के लिए क्या उससे आप लूटने देंगे क्या यह कॉंग्रेस की सरकार जो सपने देखते हैं उसको पूरा होने देंगे क्या साथियों महाराष्ट बाबासाब आंबेड कर छत्रपती साहुजे महाराज जोतिवा फुले की धर्ती है महाराष्ट की यह धर्ती सामाजिक न्याय का प्रतीख है लेकिन कॉंग्रेस और इंडिया गाड़ी ने सामाजिक न्याय की हत्या करने के भी ठान ली है हमेशा बाबासाब का अपमान करने वाली कॉंग्रेस अब दलीतों पुछणों के आरक्षण पर डाका दाले की तैरी में है कॉंग्रेस महाराष्ट समेट पुरे देश में आरक्षण का अपना करनाट का मोडल लागू करना चाहती है और यह करनाट का मोडल क्या है इस देश के दलीतों ने आदिवासियों ने पिछडों ने सबने समझने जैसा है जी बड़ा भैंकर है मोडल करनाट का में कॉंग्रेस सरकार ने ओबी सी कोटे में जो 27 परसंट आरक्षण है वो मुसल्मानों को देने के लिए उन्होंने क्या किया रातो रात एक कागज पर थपा मार करके सभी मुसल्मानों को ओबी सी बना दिया रातो रात और इसके कान वो ओबी सी का जो कोटा सा उसके हकदार बन गए और जो ओबी सी को मिलता था वो पूरा का पूरा उन्होंने लूट लिया भाईयो अब ये फॉर्मूला ये पूरे देश में लागू करना चाहते हैं आप करने देंगे क्या 2012 में इंडी गड़बंदन की सरकार ने ये कोशिश की थी तब ये सफल नहीं हो पाये थे इसलिए अब कॉंग्रेस सम्विधान बदल कर दलीत पिछडों का आरक्षन धर्म के नाम पर बांटना चाहती है OBC के आरक्षन पर ये डाका क्या कभी कोई बरदास कर सकता है क्या आप बरदास कर सकते हैं क्या आप स्विकार कर सकते हैं क्या जिन लोगों ने करना टका में पीछडों का आरक्षन छीना है उन्हें देश में एक इंच भी सफलता नहीं मिलनी चाहिए आउसर नहीं मिलना चाहिए साथियों कॉंग्रेस और इंडिये गाड़ी का एक ही एजंडा है सरकार बनाओ, नोट कमाओ लेकिन हमने इन दस वर्षों में समस्याओं के स्थाही समाधान के लिए काम किया एंडिये ने युवाओं और महिलाओं को केंदर में रखकर काम किया एंडिये ने आत्म निर्वर भारत अभ्यान चलाया ताकि देश में उद्योग बढ़े एंडिये ने स्टार्ट अप इंडिया अभ्यान सुरू किया ताकि वहाओं को ज़्यादा आउसर मिले आज स्टार्ट अप्स के मामले में भारत दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा देश है आज दुनिया में दूसरे नमबर पर सबसे ज़्यादा मुबाईल फोन बनाने वाला भारत है यानि जिस युवा को कॉंग्रेस ने नोकरी और रोजगार के लिए तरसा दिया था भारत का वो युवा अब दुनिया की अर्थे ववस्ता को दिशा दे रहा है अगले कारकाल में भाजपा एंडिये युवाओं को और ज़्यादा आफसर देने के लिए प्रतिबद्ध है इसलिए भाजपा ने गोशना की है कि मुद्रा योजना के तहत अब दस लाग के बजाए बिस लाग रुपे का लोन दिया जाएगा बीना गारंटी दिया जाएगा अगले पांच साल में हमारी सरकार इंट्रा सेक्टर पर रिकोर्ड निवेश करेंगे इससे भीवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर बढेंगे साथियों विकास में महिलाओं के भागेदारी विक्सित हो और विक्सित भारत की ये गारंटी है इसलिए महिलाओं के लिए अवसर उनके सुरक्षा ये मोदी की गारंटी है पहले जिन सेक्टर में महिलाओं के काम करने के पर पाबंदी थी मोदिन इस पाबंदी को खत्म कर दिया हमारी सरकार ने रोजगार मेलों के जिरिये सरकारी नौकरी में अलाकों बर्तियां की इससे सरकारी नौकरियों में महलाओं की भाईदारी बड़ी है महारास्टर में यहां कॉलापूर में सहकारी समित्यों में महले महिलाओं की बहुत बड़ी भूमिका है हमारी सरकार ने पहली बार अलग सहकारी मंत्राले बनाया हमने महिलाओं को आरते गुरु से मजबूत बना रेक लिए सेल्फ हेल्फ गुरुप का एक बड़ा अंदोलन खड़ा किया इसी का नतीजा है कि पिछले दस साल में दस करोड महिला इस सेल्फ हेल्फ गुरुप से जुड़ी है यहां माराष्ट में भी पिछले दस वर्सों में सेल्फ हेल्फ गुरुप से जुड़ी महिलाओं को हजारो करोड रुपी की मदद दी गई है अब हमारी सरकार सेल्फेल्फ ग्रूप की तीन करोड महलाओं को तीन करोड महलाओं को लखपती दीदी बनाने का संकल पलेके काम कर रही है साथियों आज यही नारी शक्ति जब मोदी का सुरक्षा कबचर बन कर खड़ी है तो कॉंग्रेस वालों की जड़ा थकलिफ ज़ादाई बढ़ जाती है और आप भूलिये का नहीं विरांगना तारावाई के देश में कॉंग्रेस के उराज शक्ति का मिनास करने की बाते करते हैं साथियों कॉंग्रापूर विकास और विरासत के संभावना उसे बराक्षेत्र है लेकिन इंडिय अगाडी के सरकारों ने इस शेत्र की इतनी उपएक्षा की आज केंद्र की इंडिये सरकार और मुक्यमंत्र एकनास सिंदेज जी देवंदर फड़नवीज और भाई अजीत पवार की सरकार कॉलापूर के विकास के लिए दिन रात काम कर रहे है मुंबई बैंगलूरू हाइवे के विस्तार का काम तेजी से चल रहा है शक्तिफिड एक्ष्परेज में के जरिये माराच्ट का एक बड़ा हिस्ता आदुनी कनेक्टिविटी से जूड़ने जा रहा है हमने कोलापूर और खेत्र के नई ट्रेने दी है और बविश्वे हाँ बंदे भारत ट्रेने भी चलेगी हमने कोलापूर वयववड़ी रेलिवे लाइन को मंजुरी दिये जिससे कौकन खेत्र की कनेक्टिविटी और बड़ेगी कोलापूर एरपूर के रुकारपूर का सोभाग भी मुझे ही मिला है भाई और बहनों इस खेत्र में अंबा भाई शक्ति पीड का आशिरवाद प्राप्त है आने वाले समय में अच्छी सडकों और सुवीधाओं के कारण लाखो भक्त हमबा भाई के दर्षन करने आएगे यहां उद्योग व्यापार और परेटर से जुड़े अवसर पैदा होगे आप मुझे बताईए मोटा कमिशन न मिलने तक फाईलों को दबा कर बैठने वाले लोग याकुब मैनन की कब्र को सवारने वाले लोग उनसे आप कोलापूर का महरास्ट का भाग के बदलने की उम्मीद कर सकते हैं क्या ये लोग महरास्ट को आगे लेकर जा सकते हैं क्या साथियों साथ मैं को महरास्ट और देश का भविश्चत ताय करने के लिए एक बड़ा आउसर आ रहा है मेरा आप सबसे अनुरोध है कि कोलापूर से एंडिय के उमिद्वार बैसंजय मानलिक जी और हाथ कणंगले से बैरेशिल माने जी इनके पक्षवे भारी संज्जा में मतदान करके मोदी के हाथ मजबूत किजिए आप इनको जो वोड देने वाले हैं ना वो वोड सीधा सीधा मोदी को जाने वाला है लेकिन गर्मी बहुत है कहीं कहीं शादिया भी है फिर में मतदान ज्यादा होगा ना आप गर गर जाएंगे मतदाताओं को जगाएंगे आप पॉलिंग बूच जितेंगे मतदान के पुराने सारे रेकॉर्ड तुड़ेंगे पका अच्छा मेरा एक काम करेंगे यह मेरा पर्सनल काम है करेंगे जड़ा हाथ उपर करके बताईए करेंगे करेंगे मेरा एक काम करना मेरा एक काम करना यहाँ से जाने के बाद आस पास परोस में गाउं में मौले में जिन जिन लोगों को मिलना हो जाए नहीं होता है तो जाकर के मिलिए मेरी तरफ से मिलिए और हर एक को कहना कि अपने मोदी जी को लापुराए थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम भेजा है घर गर मेरा प्रणाम पहुचा देंगे आप जब हर परिवार में मेरा प्रणाम पहुचा देंगे न तो हर घर के लोग मुझे आशिरवाद देंगे और हर परिवार से जब मुझे आशिरवाद मिलेगा तो मेरी उर्जा आने गुना बढ़ जाएगी और वो उर्जा आपके लिए काम आएगी क्योंकि आपका सपना यही मेरा संकल्प है मेरा पल-पल आपके नाम है मेरा पल-पल देश के नाम है और इसलिए भायो बेनो मैं प्रण लेकर के चला हूँ 24 by 7 फोर 2047 यह प्रण लेकर के निकला हूँ आपके लिए निकला हूँ और इसलिए मुझे पल-पल आपके आशिरवाद के जरूत है मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद डारत माता की